हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? मैं हूं Aman Sharma और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल anchrachhattisgarh। मेरे पीछे की गाड़ी आप देख सकते हैं, Kia Seltos, manual version है ये इसका, और आज मैं इसको लेकर के आया हूँ रिव्यू के लिए। आ, हाईवे पे हम ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 100 से 120 किलोमीटर चले हैं। हाईवे पे इसका परफॉर्मेंस मैं चेक कर चुका हूँ। साथ में आ, पीछे की लोकेशन भी आप देख सकते हैं, पीछे की लोकेशन किस तरह से है। बिल्कुल गांव वाला एरिया है। देखिए गाय, गाय वगैरह भी नज़र आ रही है, कार के पीछे में खेत है। और कार फ़िलहाल जहाँ पे खड़ी है ये कम्प्लीटली ऑफ रोडिंग पैच है, तो ऑफ रोडिंग के टेस्ट भी इसका हो चुका है और दोनों में इसकी परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा अच्छी रही है। आ, बस एक इशू मुझे इसमें नज़र आया कि इसका एवरेज, किया की गाड़ियों का एवरेज बहुत ही कम है। मैनुअल वर्जन है, गियर सिस्टम और सारी चीज़ें मैं आपको धीरे-धीरे इसी वीडियो में दिखाने वाला हूँ। बाहर से बात कर लेते हैं। गाड़ी बैठने में काफ़ी कंफर्टेबल है, काफ़ी लंबी चौड़ी गाड़ी है। अगर मैं इसका कंपैरिजन करना चाहूँ तो मैं Creta से नहीं कर सकता इसका कंपैरिजन। इसका कंपैरिजन सीधा-सीधा होता है जीप से, जीप कंपस से। आ, अगर मैं बात करूँ इसके लेंथ और विड्थ की और अंदर बैठने के कंफर्ट की, मैं इंजन की बात नहीं कर रहा हूँ। परफॉर्मेंस इसका काफ़ी अच्छा रहा है। सिक्स गियर बॉक्स हैं इसमें। लुक वाइज ये गाड़ी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी बल्कि नज़र आती है। और जैसा कि मैंने बोला कि सीधा-सीधा इसका कंपैरिजन हम जीप कंपस से कर सकते हैं। Kia Seltos manual में आपको दो वर्जन मिल जाएंगे, H T E one point five और H T K one point five. H T K one point five में एक H T K plus one point five version भी आता है, जो कि इसका सबसे प्रीमियम मॉडल होता है। दोनों ही वर्जन में आपको चौदह सौ संतानवे सीसी का इंजन मिलता है, जो कि एक सौ तेरह बी एच पी की पावर जनरेट करता है 6300 आर पी एम पे। इसके साथ ही आपको यहाँ पे एल ई डी हेडलाइट मिल जाते हैं विद डी आर एल। बात की जाए इसके व्हील बेस की, तो इसका व्हील बेस 2610 एम एम का है, जिसमें आपको 190 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। टायर में इसके हायर और लोअर वेरिएंट में अलग-अलग वर्जन मिल जाते हैं। गाड़ी की ओवरऑल लेंथ 4315 एम एम की है, तो वहीं विड्थ 1800 एम एम की है और हाइट 1620 एम एम की है। 1.5 लीटर के बी एस सिक्स इंजन के साथ इसमें आपको 50 लीटर का फ्यूल टैंक मिलता है। ऑन एन एवरेज कंपनी 16.5 किलोमीटर का माइलेज क्लेम करती है, जिसमें आपको 825 किलोमीटर की ड्राइविंग रेंज मिल जाती है। एच टी ई 1.5 में ही आपको एक डीजल वर्जन भी मिल जाता है, जिसका एवरेज कंपनी 20.6 किलोमीटर का क्लेम करती है।
हेडलाइट और रेयर लाइट दोनों में ही आपको एलईडी बल्ब मिलते हैं। किया की गाड़ियों में आपको मैनुअल के अलावा ऑटोमेटिक और आईएमटी वर्जन भी मिल जाएंगे, जिनकी प्राइस रेंज दस लाख साठ हज़ार रुपये से लेकर के बीस लाख रुपए तक की होती है। 433 लीटर के बूट स्पेस के साथ पीछे की डिक्की को मिलाकर आपको इस फाइव सीटर गाड़ी में पांच डोर्स मिल जाएंगे। दोस्तों, आज हम लोग जिस गाड़ी का रिव्यू कर रहे हैं वो है Kia Seltos HTE 1.5 petrol version, इसीलिए इसमें कोई भी सनरूफ नहीं है। इस गाड़ी का बल्कि शेप, क्रोम की फिटिंग और स्टाइलिश डिज़ाइन बहुत सारे फीचर्स के साथ इस गाड़ी को एक प्रीमियम एसयूवी का दर्जा दिलाते हैं। आइए दोस्तों, अंदर चलते हैं और अंदर से इस गाड़ी के फीचर्स को समझते हैं। ये इसका डोर ओपनिंग हैंडल है और ये सेंट्रल लॉकिंग के लिए है, जो ऑटोमेटिकली लॉक और अनलॉक हो जाता है। यहाँ पे अगर अपन जाते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है आपके साइड मिरर्स को एडजस्ट करने का button, up down and left right के लिए। आ, ये लेफ़्ट साइड और राइट साइड के मिरर को इंडिकेट करता है। यहाँ से आप ऑटोमेटिकली मिरर क्लोज कर सकते हैं। ये जो है सेंट्रल लॉकिंग अनलॉकिंग के लिए है। ये कॉमनली जैसा हर गाड़ी में होता है, चारों विंडोज़ को अप एंड डाउन करने के लिए आप यहाँ से ऑटोमेटिकली ड्राइविंग सीट से ही एडजस्ट कर सकते हैं। और ये चाइल्ड लॉक है विंडो के लिए, ठीक है। अब बात करते हैं इसके डैशबोर्ड की। डैशबोर्ड में जैसे इधर से आप देख सकते हैं कि इसमें की नहीं लगती है, इसमें सिर्फ ये बटन है जिसको पुश करने से गाड़ी ऑन हो जाती है। आ, ये जो है ये आ, लाइट के लिए है, लाइट एडजस्टमेंट करने के लिए और लाइट का फोकस कम ज़्यादा करने के लिए। ये जो है ये लाइट का बटन है, जैसे कि हर एक गाड़ी में होता है, आ, light on off auto mode पे करने के लिए। तो चलिए सबसे पहले गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। जैसे ये बटन दबाया, इस तरफ आ, इंजन का इग्निशन ऑन हो जाता है और सेकंड टाइम जब हम इसे पुश करते हैं तो गाड़ी का जो भी फीचर्स हैं, जो एसेसरीज़ हैं, उन सबको ये एक बार रीडिंग करता है, ठीक है। विंडोज़ जो है वो मैं बंद कर देता हूँ। अभी फ़िलहाल गाड़ी को चालू करने के लिए आ, क्लच पे पैर रखना है और क्लच दबाने के बाद ये जो बटन है इसको दबाना है तो गाड़ी स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। फिर आप क्लच छोड़ दीजिए। तरफ मैनुअल आरपीएम का मीटर दिख रहा है और एक तरफ स्पीडोमीटर मैनुअल दिख रहा है। साथ में स्पीडोमीटर के अंदर में ही फ्यूल गेज दिख रहा है कि आपका फ्यूल अभी कितना है। एक डिजिटल मीटर भी इसमें साथ में नज़र आता है, जिसमें आपको ये दिखता है सबसे टॉप पे कि गाड़ी अभी अपनी करंट एवरेज के हिसाब से टेंटेटिव कितना किलोमीटर चलेगी अभी गाड़ी में जो फ्यूल है उसके हिसाब से। अब इस पे आप पूरी तरह से रिलाई नहीं कर सकते क्योंकि ये आपकी गाड़ी के एवरेज के हिसाब से कैलकुलेट करके बताता है। कभी-कभी जब आप दूसरे तरह के रास्ते पे चलते हैं तो या ख़राब रास्तों पे चलते हैं तो ये एवरेज कम ज़्यादा भी हो जाता है और जिसकी वजह से ये जो टोटल नंबर ऑफ़ किलोमीटर्स है उसमें आठ से दस किलोमीटर तक का डिफरेंस आ जाता है। साथ में आपको नीचे गाड़ी अभी तक कितने किलोमीटर चली है ये दिखा रहा है, एवरेज दिखा रहा है और आ, टोटल आ, उसका जो रन है वो दिखा रहा है और कितने अभी आ, क्या क्या टेम्परेचर है गाड़ी के अंदर में और किलोमीटर। इसकी स्टीयरिंग पे भी आपको बीच में किया का बैज मिल जाएगा। ये पूरा सेक्शन हॉर्न का है, कहीं पे भी आप प्रेस करेंगे आपका हॉर्न प्रेस हो जाएगा। यहाँ पे ये जो आप एक बुक के पन्ने जैसा आप आइकॉन देख रहे हैं, ये एक्चुअल में मेन्यू है। ये मेन्यू आप जैसे ही प्रेस करेंगे यहाँ से तो यहाँ देखिए ये आपका जो मेन्यू है डिस्प्ले पे, डिजिटल मीटर पे, वो चेंज होने लगेगा। आप इसको जितनी बार प्रेस करेंगे वो उतनी बार चेंज होने लगेगा। दो से तीन बार ये चेंज होता है। और इस पे अलग-अलग सेटिंग्स आप कर सकते हैं, जैसे डोर की सेटिंग है, लाइट की सेटिंग है, कन्वीनियंस की सेटिंग है, सर्विस रिलेटेड इंफॉर्मेशन आपको चाहिए। दूसरे मेन्यू पे हम जाते हैं तो हमको एक्यूमेटेड इन्फो नज़र आता है, जिसमें हम ये देख सकते हैं कि हमारी कार अभी तक टोटल कितने किलोमीटर चल चुकी है, कार का जो रिसेंट माइलेज है वो कितना है। दूसरे ऑप्शंस की बात करूँ यहाँ पे तो ये क्रूज़ बटन है, आप क्रूज़ स्पीड पे आप कार फिक्स स्पीड पे करके चला सकते हैं। क्रूज़ स्पीड जिन्हें नहीं पता उसमें ये रहता है कि आप हाईवे पे जब आप एक आ, सिंगल स्पीड पे आपको चलना होता है, like sixty kilometre per hour, eighty kilometre per hour, तो आप ये क्रूज़ का बटन सेट कर सकते हैं और आपकी कार ऑटोमेटिकली क्रूज़ स्पीड पे चलते रहेगी, ना तो सिक्सटी से नीचे जाएगी ना तो सिक्सटी से ऊपर, just like that for example. Okay, यहाँ से आप जो ये मेन्यू है उसके जो ऑप्शंस हैं आप उसको ऊपर नीचे सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से आप रीसेट कर सकते हैं। यहाँ पे ओके का बटन है और यहाँ पे कैंसिल का बटन है। सेम दूसरे साइड पे आपको यहाँ पे म्यूज़िक रिलेटेड बटन्स यहाँ पे दिए हुए हैं। आप यहाँ से म्यूज़िक अप डाउन कर सकते हैं, वॉल्यूम अप डाउन कर सकते हैं, म्यूज़िक का मोड चेंज कर सकते हैं, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के लिए है, फ़ोन पिक करने के लिए और फ़ोन डिस्कनेक्ट करने के लिए। तो ये सारे फीचर्स इसमें दिए हुए हैं। इधर एसी का बटन है, एसी ऑन कर देता हूँ।
वन टू, ठीक है, वन टू थ्री फोर आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं एसी को इसमें। और यहाँ पे एसी का एक ये दिया हुआ है, ठीक है, उस हिसाब से आप एसी का टेम्परेचर और एसी का जो ब्लोअर का फ्लो है उसको आप एडजस्ट कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छी कंडीशन पे है। आ, इसका जो एसी है वो काफ़ी पावरफुल है। हालांकि नई गाड़ियों में, सभी गाड़ियों में एसी पावरफुल ही होता है। आ, कुछ टाइम के बाद ही पता चलता है कि एसी का एग्जैक्ट वो कैसा है, साल दो साल बाद ही परफॉर्मेंस समझ में आता है। तो फ़िलहाल तो इसका एसी काफ़ी अच्छा मुझे लग रहा है। आ, कुछ चीज़ें इसमें भगवान वगैरह की लगाई हुई हैं तो उसको थोड़ा सा इग्नोर करिएगा, क्योंकि ये गाड़ी ऑलरेडी यूज़ हो रही है, शोरूम से आपको डेमो के लिए मैं नहीं लाया हूँ। इधर जो है इसका एक बड़ा सा मॉनिटर है, यहाँ पे ये सारे आपका ट्रैक चेंज करने के लिए, आपका सेटअप चेंज करने के लिए, आपको गाने स्किप करने के लिए। इधर से ये रेडियो मोड है, आप इस पर डाल सकते हैं। मीडिया मोड आप चेंज कर सकते हैं। ब्लूटूथ वगैरह आप यहाँ से कनेक्टिविटी कर सकते हैं। ये वॉल्यूम कम ज़्यादा करने के लिए है और ये ट्यून आगे पीछे शिफ्ट करने के लिए। यहीं से आपका एंड्रॉयड फ़ोन और आईफोन जो है वो कनेक्ट हो जाता है इस पर। एंड्रॉयड फ़ोन पे आप मैप वगैरह भी कनेक्ट कर सकते हैं। आईफोन से आप सिर्फ कॉलिंग वगैरह के लिए आप कनेक्ट कर सकते हैं, जितना आ, मैं समझ पा रहा हूँ। बात करें इसके गियर बॉक्स की, तो gear box normally manual gear box है। इसमें छः स्पीड गियर हैं। C one two three four five and six, ठीक है, और ये न्यूट्रल। अगर आपको रिवर्स लेना है तो आपको ये नीचे एक पुश बटन दिया हुआ है, इसको पुश करते हुए आप वन के साइड पे ही फिक्स करेंगे तो गाड़ी जो है रिवर्स मोड पे चली जाएगी। जैसे ही गाड़ी रिवर्स मोड पे जाती है तो पीछे ये देखिए, इस मिरर पे आपको, इस स्क्रीन पे आपको पीछे का जो कैमरा है वो स्टार्ट हो जाता है और आपको पीछे का पूरा व्यू मिलने लग जाता है। तो आप अपने हिसाब से गाड़ी को जिधर टर्न करना है आप उस, उस तरफ आप रिवर्स ले सकते हैं। एसी के इसमें चार ब्लोअर दिए हुए हैं सामने, one two three and four, और दो ब्लोअर दिए हुए हैं पीछे की ओर। सीट की जो सिटिंग पोजीशन है काफ़ी अच्छी है। ये सब सामान जो रखा हुआ है इसको इग्नोर करना है क्योंकि हम लोग यहाँ पे टूर पे आए हुए हैं तो काफ़ी ज़्यादा सामान है। पीछे आम वगैरह रखे हुए हैं। और आम कहाँ से आए मेरी गाड़ी पे, आ, अगर आपको ये जानना है तो आप आ, मेरा लोकल विलेज वाला ब्लॉग देख सकते हैं, जिसमें मैंने बताया कि कैसे हम टूर पे आए हैं और आ, हमने गांव में काफ़ी ज़्यादा मस्ती की है, एकदम नेचुरल जो गांव का रहन सहन होता है उसको एंजॉय किया है। तो वो वाला ब्लॉग का जो वीडियो है उसका जो लिंक है उसको मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप जा कर के देख सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल anchrachhattisgarh पे।
बात करें उसके मिरर की तो व्यू काफ़ी सफिशिएंट है, काफ़ी डिसेंट सा है, ठीक है। अपने हिसाब से आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। हाँ, मैं बात कर रहा था सीट की, तो सीट जो है काफ़ी ज़्यादा आपको लेग रूम मिलता है। देख सकते हैं आप, ये झोला वगैरह रखा हुआ है, इतना आपका लेग रूम है। आप सीट अपने हिसाब से आगे पीछे कर सकते हैं। यहाँ पे आपको दो बॉटल होल्डर मिलते हैं, वन एंड टू, ठीक है। गियर बॉक्स है और उसके आगे आपका यहाँ पे फ़ोन वगैरह रखने के लिए यहाँ पे दिया हुआ है और साथ में यहाँ पे यूएसबी चार्जर है, प्लस एक और चार्जर दिया हुआ है और एक ट्वेल्व वोल्ट का यहाँ पे बटन दिया हुआ है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे एक और स्पेस मिलता है जहाँ पे भी आप अपना फ़ोन रख सकते हैं या फिर आप चाहे तो अपने कुछ डॉक्यूमेंट्स रख सकते हैं, कुछ छोटा मोटा कैश का चिल्लर रख सकते हैं। यहाँ पे एक बॉक्स दिया हुआ है, इस बॉक्स को पेपर वगैरह रखने के लिए, गाड़ी की डॉक्यूमेंट रखने के लिए, अपने कुछ इम्पोर्टेंट सामान रखने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ऊपर अगर आपको दिखाऊं तो यहाँ पे भी एक स्पीकर दिया हुआ है, तो इसका जो साउंड सिस्टम है काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है और वो इनबिल्ड है कंपनी की साइड से। जो ये मॉडल है उसमें आपको लग के आता है। आ, बात करूँ इसके लाइट की तो यहाँ लाइट है, ठीक है, दो लाइट यहाँ पे दिए हुए हैं और पीछे भी लाइट दिया हुआ है। आ, ये इसका सनग्लास होल्डर है, यहाँ अंदर आप अपना सनग्लास वगैरह रख सकते हैं, ठीक है। एक पुश करेंगे आप, ये खुल जाता है और एक पुश करने से ये लग जाता है। पीछे का जो स्पेस है वो भी काफ़ी अच्छा है, तीन लोग आराम से बैठ सकते हैं और लेग रूम जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा क्लियर है इस पर। अब बात करते हैं इसके एक एडिशनल फीचर की। ये वाला जो आप बटन देख रहे हैं, ठीक है, ये तो आपका सीट का जो पोजीशन है उसको आप ऊपर आगे पीछे करने के लिए, लेकिन ये जो स्पेशल फीचर है इसको जब आप पुश करते हैं नीचे की तरफ तो आपकी सीट की जो हाइट है वो नीचे होते जाती है। यानी कि अगर आप ज़्यादा हाइट के ड्राइवर हैं तो आप नीचे सीट को अपनी धंसा सकते हैं ताकि आप कंफर्टेबली ड्राइविंग कर सकें। और अगर आपकी हाइट कम है तो आप इसको इस तरह से ऊपर की ओर आप पुश करेंगे, ठीक है, तो अगर आप इसको इस तरह से ऊपर की ओर पुश करके अपनी सीट को आप ऊपर कर सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपकी हाइट कम होने के बावजूद आप काफ़ी ईज़िली गाड़ी को चला सकते हैं, काफ़ी कंफर्टेबली गाड़ी को चला सकते हैं और आपका जो व्यू है सामने का बोनेट का वो काफ़ी ज़्यादा क्लियर रहेगा रोड को लेकर के। पीछे का जो गेट है इसको भी ओपन करके दिखा देता हूँ। ये पीछे भी बॉटल होल्डर यहाँ पे दिया हुआ है, डोर होल्डर है, central locking and gate opener है, सीट पीछे की भी काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है तीन लोगों के लिए। और यहाँ पे भी काफ़ी अच्छा एक लेग रूम है, काफ़ी डिसेंट सा लेग रूम है। जिस तरह से जीप कंपस वगैरह में होता है। पीछे भी एसी का ब्लोअर है, दो ब्लोअर है, एक चार्जर आपको दिया हुआ है और एक मोबाइल होल्डर या फिर आपके कुछ इस तरह से मास्क वगैरह को होल्ड करने के लिए आपको दिया हुआ है। ओवरऑल अगर मैं बात करूँ गाड़ी की तो काफ़ी डिसेंट सी ये गाड़ी है, काफ़ी डिसेंट से इसके फीचर्स हैं। आ, सब कुछ अच्छा है सिवाय एवरेज के। एवरेज बस एक इसमें एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है। पेट्रोल ये गाड़ी है और पेट्रोल गाड़ी के हिसाब से इसका जो एवरेज है मिनिमम मुझे लगता है कि सत्रह से अठारह तो होना चाहिए था, लेकिन इसका एवरेज सिर्फ बारह से तेरह ये अभी दे रही है। बहुत ज़्यादा देगी तो भी मुझे लगता है कि चौदह से पंद्रह से ऊपर ये एवरेज नहीं दे पाएगी। पीछे से अब डिक्की भी आपको दिखा देता हूँ। पीछे इसकी जो डिक्की है, यहाँ पे कैमरा लगा हुआ है, आपका जो रिवर्स के कैमरा है, रिवर्स गियर के लिए जो कैमरा है वो लगा हुआ है। यहाँ नीचे आपको बस एक हल्का सा पुश करना है और ये डिक्की ओपन हो जाती है। डिक्की का स्पेस काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, मैं इसके लिए बहुत अप्रिशिएट करूँगा। इधर आप देख सकते हैं कितना <laughs> सामान हमने रखा हुआ है इस पर। कुल्हाड़ी भी है, जिमी कांदा है, रखिया है, कैरीज़ हैं और इतने सारे बोरे हैं और सब कुछ जो है वो इसमें काफ़ी ईज़िली आ गया है, काफ़ी अच्छे से आ गया है और अभी भी काफ़ी सामान रखने की यहाँ पे गुंजाइश है। तो डिक्की का स्पेस काफ़ी अच्छा है। फीचर वाइज मैं अगर किया की गाड़ियों की बात करूँ, चाहे वो सोनेट हो चाहे वो Seltos हो, दोनों ही बहुत ही अच्छी हैं। दोनों में फीचर्स भर भर के दिए हुए हैं, फीचर का कोई कमी नहीं है गाड़ी पे। चाहे वो Creta हो, चाहे वो जीप कंपस हो, चाहे वो इनोवा हो, हर किसी से इसमें आपको कुछ ना कुछ एडिशनल फीचर मिलेंगे और काफ़ी कंफर्टेबल फीचर है। और जितना मैं समझ पाया हूँ इन दोनों तीनों गाड़ियों को चला करके कि वो फीचर काफ़ी अच्छे से परफॉर्म भी कर रहे हैं। ओनली एंड ओनली इशू है इस गाड़ी पे माइलेज का। आज के डेट में यार पेट्रोल और डीजल के रेट जिस हिसाब से बढ़ रहे हैं और आने वाले टाइम में जिस हिसाब से बढ़ेंगे, तो mileage is a big concern. अगर आपको कंफर्ट के लिए गाड़ी लेनी है, ऑफ कोर्स कई बहुत सारे ऐसे लोग रहते हैं जिनको गाड़ी के फीचर्स देखने होते हैं, वो माइलेज नहीं देखते हैं। तो ऑफ कोर्स आप माइलेज को इग्नोर करते हुए अगर आप जाना चाहते हैं तो फिर किया आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है।